Hello friends, welcome back to my channel pratibha bagiya। और आज मैं अपने गार्डन में आपको सैर कराने वाली हूँ। आज मेरा वीडियो गार्डन टूर के ऊपर है और आप देखेंगे कि मैंने अपने गार्डन को कैसे अरेंज किया है, क्या-क्या लगाया हुआ है, क्या कुछ sabjiyan फूल तैयार हो रहे हैं मेरे गार्डन में। और मैंने देखिए अपने गार्डन को कैसे काफ़ी दूर-दूर से, मतलब एक ही जगह सारे पॉट नहीं रखे हुए हैं क्योंकि लोड को थोड़ा डिवाइड करके रखा हुआ है मैंने, एक जगह नहीं लगाया हुआ है सारे पॉट्स को। वैसे देखेंगे अगर मैं एक जगह कर दूं तो काफ़ी सारा लोड आ जाएगा छत पर। तो देखिए मेरे छत पे मैंने कैसे कैसे सारे पॉट्स को अलग-अलग रखा हुआ है। ये सफ़ेद वाला गुड़हल है और मधुमालती, मधुमालती तो देखिए बिल्कुल काफ़ी लंबा हो गया है और इसको मैंने इस थर्माकोल बॉक्स में लगाया हुआ है। है काफ़ी सुंदर सा रोज़ खिलता है, काफ़ी बड़े साइज़ का रोज़ है। और ये मेरा चना और मटर मैंने लगाया हुआ था, वो कंटेनर है जो खाली हो गया है। इसको मुझे दूसरी जगह शिफ्ट करना है, यहाँ बहुत तेज़ धूप आती है तो मैं इसको शिफ्ट करके इसमें लीफी वेजिटेबल्स लगाऊंगी। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे कुछ गुलाब, गुड़हल और एक ये भी गुलदाउदी देखिए मैंने लाया हुआ है और इसको लगाया, देखिए फिर से पूरा फ्लावरिंग पे है और बहुत सुंदर कलर है ये भी। और देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ है। सब में अभी फ्लावरिंग हुई थी, मैंने सबको कटिंग कर दिया है। और फ्लावर्स जब भी कोई भी फ्लावर्स खिले तो खिलने के बाद अब उनको कटिंग करना ना भूलें, बिल्कुल कटिंग कर दें ताकि नई नई सी ब्रांचेज आएँ और फिर से फ्लावरिंग हो। देसी रोज़ है, ये अंग्रेज़ी रोज़ है, काफ़ी बड़े साइज़ का रोज़ खिलता हुआ है। इसका वीडियो मैंने डाला हुआ है चैनल पर। और ये एक कोबरा मिर्च का पौधा लगा हुआ है, काफ़ी सारी मिर्च देखिए लगी हुई है इसमें और बहुत तीखी मिर्च है ये। और एक ये देसी गुड़हल, ये लाल वाला देसी गुड़हल है। और यहाँ मिर्ची गुड़हल, सारी शिमला मिर्च लगी हुई थी, मैंने हार्वेस्ट कर ली है। और दो देखिए ये काफ़ी बड़े साइज़ की शिमला मिर्च लगी हुई है अभी, इसको भी हार्वेस्ट कर लेना है मुझे। और काफ़ी अच्छा लग रहा है इसको देख के, छोटा सा पौधा है लेकिन काफ़ी सारी इसमें शिमला मिर्च आई हुई थी। और ये मेरी तुलसी, नए पॉट्स मैंने अभी भरे हुए हैं और इसमें देखिए कुछ में sabjiyan लगाना शुरू कर दिया है। ये लौकी लगा हुआ है और यहाँ पे दो पौधे बरबट्टी के हैं। और ये पॉट्स को मैंने अभी अरेंज किया है और देखिए इधर भी मैंने ऐसे ही अरेंज किया हुआ है। तो मतलब पॉट्स को मैं काफ़ी मतलब डिवाइड करके रखा हुआ है मैंने।
यहाँ पे देखिए टमाटर के ये पुराने पौधे हैं, इन सबों से फ्रूटिंग अभी पक रही है तो मैं लेती रह रही हूँ। यहाँ पे देखिए ये भी शिमला मिर्च लगा हुआ है यहाँ पे। और ये मेरा गुलदाउदी, ये दोबारा से खिला हुआ है, दोबारा फ्लावरिंग हुई है इनमें। और इसको मैंने प्रूनिंग करके इसमें खाद वगैरह दे दी थी तो फिर से देखिए कितनी अच्छी फ्लावरिंग हुई है। और इसमें मैंने हल्दी, चाय की पत्ती, गोबर की खाद बस इन्हीं तीनों को मिक्स करके मैंने इसमें डाला हुआ था और गुड़ाई करके। और पौधे में देखिए कितनी अच्छी फ्लावरिंग हुई है तो दोबारा से आप फूल चाहें तो पा सकते हैं। और यहाँ के पॉट्स में देखिए करेला एक लगा हुआ है और ये कुछ खीरे के पौधे हैं, अभी मैंने सीड्स लगाए थे तो देखिए दो दो पत्ती के हो गए हैं। और ये लौकी के पौधे हैं दोनों और ये खीरे के सब दोनों पॉट्स में हैं। तो इस तरह से मैंने अपने गार्डन को अरेंज किया है और इतने सारे जो ये थर्माकोल बॉक्सेस हैं, ये देखिए इन्हीं में मैंने अपनी जो sabjiyan लगाना चाहिए, इसमें काफ़ी अच्छी sabjiyan लगती हैं और देखिए कितने अच्छे से। और अभी मैंने और भी पॉट्स मंगाए हैं, वो आ जाएँगे तो फिर मैं उनको भी लगाऊँगी। पॉट्स मतलब मेरे ये थर्माकोल बॉक्सेस, तो मैं उनमें भी पौधे लगाऊँगी। इधर देखिए मैंने कुछ गुलदाउदी के पौधों को कटिंग करके और फिर उसके बाद मैंने इधर शिफ्ट कर दिया है ग्रो बैग्स में, वो भी वेस्ट मटेरियल ग्रो बैग्स में, जो चावल के झोला वगैरह आते हैं वही सब में शिफ्ट कर दिया इनको। और देखिए इसमें भी कलियाँ बन रही हैं, तो बस थोड़ा सा धूप से बचाएँ और फिर उसके बाद आप फ्लावरिंग ले सकते हैं। और ये देखिए बॉटल कट करके मैंने पोर्चुला लगाया हुआ है और इसमें पुदीना लगाया हुआ है। देखिए पुदीना भी काफ़ी अच्छा ग्रो हो रहा है। तो ऐसे चाहें तो आप भी कर सकते हैं, कम बजट, कम जगह, कम मिट्टी और बहुत अच्छा लगता है ऐसे हैंगिंग पॉट्स, और वो भी वेस्ट मटेरियल को यूज़ करके मैंने बनाया हुआ है। ये एक शो पीस था तो उसके ऊपर अम्ब्रेला बना हुआ था तो मैंने उसके कैप को यूज़ कर लिया है। और यहाँ पे मेरे कुछ देखिए प्लांट्स हैं, ये देखिए ये स्पाइडर प्लांट काफ़ी अच्छा सा ग्रो हो रहा है और बहुत कम मिट्टी और कम धूप और कम पानी में होने वाले ये पौधे हैं, काफ़ी सुंदर लग रहे हैं देखिए। और ये मिनिएचर वैरायटी का गुलदाउदी है। यहाँ पे भी देखिए मैंने वेस्ट मटेरियल में अपना ये पोर्चुला लगाया हुआ है। छोटा सा ऑयल कंटेनर था, तेल का गैलन, और उसको मैंने गणपति जी का रूप दे दिया है। और देखिए पोर्चुला कितना सुंदर हुआ है और इसको भी मुझे कटिंग करके और भी पॉट्स में शिफ्ट करना है। ये बॉटल में टमाटर लगे हुए हैं और गुलदाउदी देखिए इसमें भी फिर से कलियां बन रही हैं। और यहाँ पे देखिए काफ़ी सारे टमाटर लगे हुए हैं बॉटल में।
और ये रहा कोलियस। यहाँ पे देखिए, इधर भी मैंने टमाटर लगाए हुए हैं। ये भी वेस्ट मटेरियल में ही टमाटर लगाए हुए हैं। इनकी वीडियो मैं शेयर करती रहती हूँ अपने चैनल पर। और ये देखिए, यहाँ पे भी एक दूसरे कलर का कोलियस है। और ये एक पौधा मेरा ये बैगन लगा हुआ है। बैगन भी देखिए काफ़ी सारा फला हुआ है। और ये भी एक वेस्ट मटेरियल सीमेंट का कट्टा है, उसमें लगा हुआ है और काफ़ी सारी फ्रूटिंग लगी हुई है। तो इस तरह से मैंने अपने टेरेस गार्डन को अरेंज किया हुआ है। और यहाँ पे देखिए ये तुरई का पौधा है। और इस तरह से जब आप पौधे में कलियाँ देखें तो इनको निकाल दें, क्योंकि अभी पौधा और मज़बूत हो जाए, हेल्दी हो जाए, उसके बाद आप फ्रूटिंग लेंगे तो आपको लंबे समय तक और अधिक फ्रूटिंग मिलेगी। तो थोड़ी सी फ्रूटिंग के लालच में ना आ जाएँ और इस तरह से कर लें। और यहाँ पे देखिए, यहाँ भी मैंने कुछ बॉक्स को अरेंज कर लिया है, इनमें भी मैं वेजिटेबल्स लगाने वाली हूँ। और ये कलमी साग कलमी साग को मैंने इस थर्माकोल बॉक्स में लगा दिया है। इसमें देखिए कुछ सीड्स भी बन रहे हैं। ये मैंने वेस्ट मटेरियल से अपने गार्डन को शुरू किया हुआ था और मुझे फिर ये थर्माकोल बॉक्सेस वगैरह मिलने लगे और मैं तो पहले टब वगैरह ख़रीद के ले आई थी। देखिए टब में मैंने बहुत सारे प्लांट्स लगाए हुए हैं। तो ये टब मुझे हंड्रेड रुपीज़ के पड़े हैं और मैंने बारह टब लगाए हुए हैं अपने यहाँ। और देखिए सब इसमें मिट्टी काफ़ी सारी आती है और काफ़ी स्पेस मिलता है, गहरा भी है और चौड़ा भी है तो इसमें सब्ज़ियाँ बहुत अच्छी हो जाती हैं और इसमें भी काफ़ी सारा स्पेस और सबसे बड़ी बात कि ये धूप, मिट्टी इन सबसे ख़राब नहीं होता है तो इसलिए मैंने इसको लगाया हुआ है। इसमें अब सब्ज़ियाँ लगाना शुरू कर दिया है और मुझे मिल भी जाते हैं अब ये। यहाँ पे देखिए ये मेरा बैगन का पौधा और काफ़ी सारे बैगन देखिए इसमें भी लगे हुए हैं और ये भी एक वेस्ट मटेरियल देखिए कट्टे में ही लगे हुए हैं, सीमेंट का कट्टा है और काफ़ी सारा देखिए टमाटर इसमें बैगन लगा हुआ है। यहाँ देखिए अंदर देखिए काफ़ी सारे बैगन लगे हुए हैं इतने से कट्टे में और का पौधा लगा हुआ है, इसको भी मैंने एक झोले में लगाया हुआ है, इसको भी मुझे शिफ्ट करना है और अब तो इसका सीज़न आ रहा है तो मैं इसको बढ़ाऊंगी। और इस तरह से मैंने अपने टेरेस गार्डन को अरेंज किया हुआ है और इस तरह से आप भी डिवाइड करके रखें और जहाँ से दीवार उठी है वहाँ से आप जो अगर बड़े पॉट्स हैं उनको रखेंगे तो आपकी छत को कोई नुकसान नहीं होगा। और इस तरह से सीलन वगैरह भी नहीं जाती है और देखिए, मैं तो स्टैंड भी बिल्कुल फ्री का चीज़, कबाड़ की चीज़ों से मैंने स्टैंड भी बनाया हुआ है। देखिए, ये जो पटरा वगैरह है, प्लाई और कुछ भी मिल जाता है तो मैं उसको ईटा रख के थोड़ा सा ऊपर करके मैं लगा देती हूँ। देखिए, मुझे, मैं कहीं भी स्टैंड मैंने ख़रीदा नहीं है, सब कुछ वेस्ट चीज़ों से बनाया हुआ है। थोड़ा थोड़ा सा ही जो प्लाई है या पटरे वगैरह हैं तो उन सभी को लगाया है। यहाँ भी देखिए, जो कुछ भी लकड़ी मिल जाता है तो मैं उसी को स्टैंड बना लेती हूँ। यहाँ भी एक पौधा देखिए मेरा, ये बैगन का है और बैगन काफ़ी अच्छा देखिए, बड़ा सा बैगन गोल वाला लगा हुआ है। यहाँ देखिए, काफ़ी बड़ा सा बैगन गोल वाला लगा हुआ है। इसको मैंने पत्ती से छुपाया है कि बंदरों के नज़र में ना आ जाए, क्योंकि हमारे यहाँ बंदर बहुत आते हैं। तो बंदर अगर देख लिए हैं तो फिर छोड़ेंगे नहीं इसको। और आप इस तरह से देखिए, मैंने अपने पॉट्स को अगर एक जगह रख दूं तो काफ़ी बड़ा सा गार्डन दिखेगा, लेकिन मैंने सबको बिखेर के रखा हुआ है हर पॉट्स को। तो इस तरह से गार्डन डिवाइड भी रहता है, लोड भी कम पड़ता है आपकी छत पे और काफ़ी सुंदर लगता है। तो चलिए, आज का मेरा गार्डन टूर कैसा लगा, आज की वीडियो कैसी लगी, कमेंट्स करके बताएं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thank you.